आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Guys, and our question is, express the following number in the standard form. The number is 493.8721. So let's start to solve this question. हमें इस क्वेश्चन में एक नंबर दिया गया है and now we have to convert that number into a standard form. ठीक है, तो स्टैंडर्ड फॉर्म होता क्या है? Standard form of a number का मतलब ये होता है कि number should be in decimal form. आप सोच रहे हो कि ये नंबर तो ऑलरेडी गिवन डेसिमल में है, तो नहीं, आप यहाँ पे गलत सोच रहे हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म में जो डेसिमल पॉइंट होता है उस डेसिमल पॉइंट से पहले बस एक ही डिजिट होना चाहिए और उस डेसिमल पॉइंट के बाद रिमेनिंग डिजिट्स होनी चाहिए। ओके, और साथ ही साथ वो decimal number should be the product of the power of 10। कैसे, मैं आपको बताता हूं। जैसे यहाँ पे गिवन नंबर है 493.8721, तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इस डेसिमल पॉइंट को यहां से लेकर यहां तक शिफ्ट करना पड़ेगा, जिससे डेसिमल पॉइंट के पीछे बस एक ही डिजिट बचे और जो रिमेनिंग डिजिट बचे वो डेसिमल पॉइंट के बाद हो। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस डेसिमल पॉइंट को लेफ्ट हैंड साइड मूव करना पड़ेगा। ओके, तो ये हो जाएगा, पहले इस गिवन नंबर को दोबारा लिख लीजिए, 493.8721। अब हमें इस डेसिमल पॉइंट को 1 place 2 place towards left hand side move करना पड़ेगा to make it in a standard form. तो ये हो जाएगा 4.93 after moving that point towards left hand side up to 2 places. तो ये हो जाएगा 4.938721। तो देखिए ये पॉइंट आप हमेशा याद रखिएगा, जब भी आप डेसिमल नंबर में डेसिमल पॉइंट को मूव करते हैं टुवर्ड्स लेफ्ट हैंड साइड, तो जितने प्लेसेस आप मूव करते हैं उतना ही आपको 10 के पावर मल्टीप्लाई करना होता है। कितने प्लेसेस हमने मूव किया, अप टू 2 प्लेसेस, 1 2, तभी ये हो गया 4.938721। ओके, और मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर जितने प्लेसेस आपने मूव किया दैट इज 2 प्लेसेस। अगर डेसिमल पॉइंट को आप लेफ्ट हैंड साइड मूव करते हैं तो 10 का पावर हमेशा पॉजिटिव होगा। अगर आप डेसिमल पॉइंट को राइट हैंड साइड मूव करते हैं तो हमेशा 10 का पावर नेगेटिव होगा। ये आप पॉइंट दिमाग में रखिए। ओके, तो हमने यहाँ पे इस गिवन डेसिमल नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, दैट इज 4.938721 मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर 2। आप चाहे तो इसे चेक भी कर सकते हैं। जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, 10 टू द पावर 2 क्या होता है, दैट इज 100। तो जब आप इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे you will get that result. Okay, so that's our answer. I hope you have understood this well. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।